तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसबीआई बैंक के Home Loan और HDFC bank के Home Loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट के कंपैरिजन करके देखेंगे। इसके अलावा बताएंगे इसमें क्या फीचर्स बेनिफिट आपको देखने को मिलेंगे, क्या Processing Fees लगती है दोनों ही बैंकों में और कौन-कौन सी यहाँ पे Home Loan की स्कीमें चलती हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जानने के लिए वीडियो को पूरा आखिर तक वॉच करिएगा। चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को जरूर ऑल पे कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे आप देख सकते हो एसबीआई बैंक में अगर आप Home Loan देखो तो इसकी जो स्टार्टिंग होती है वो साढ़े आठ परसेंट से होती है और nine point six five percent तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है। अब जो यहाँ पे Home Loan की स्कीमें चलती है उनमें रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग अलग चलता है। जैसे Home Loan में साढ़े आठ से स्टार्टिंग है, Home Loan मैक्स गेन में एट पॉइंट सेवन जीरो है, ट्राइबल प्लस Home Loan में एट पॉइंट सिक्स जीरो है स्टार्टिंग है, टॉप अप लोन eight point eight zero से स्टार्टिंग है, टॉप अप लोन ओवरड्राफ्ट नौ percent, personal loan against property दस परसेंट से स्टार्टिंग है, reverse mortgage loan eleven point five five, YONO insta home top up loan nine point three five. तो यहाँ पे जो स्कीम वाइज है वो रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग अलग चलता है और जो minimum rate of interest से स्टार्टिंग होती है वो साढ़े आठ परसेंट से यहाँ पे होती है। इसके अलावा हम बात करें HDFC bank में Home Loan के क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट है, तो जैसा आप देख सकते हो, आप अगर आप यहाँ पे स्पेशल हाउसिंग लोन जो रेट चलते हैं सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल और नॉन प्रोफेशनल के लिए, उसकी स्टार्टिंग होती है eight point seven five percent से और nine point six five percent तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है। वहीं जो स्टैंडर्ड हाउसिंग लोन रेट चलते हैं उनकी स्टार्टिंग होती है नाइन पॉइंट फोर जीरो परसेंट से नाइन पॉइंट फाइव फाइव परसेंट तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है। अब जो स्पेशल Home Loan रेट्स हैं ये उनको ऑफर किए जाते हैं जिनका यहाँ पे सैलरी अकाउंट हो, कोई सा भी अकाउंट हो, तो उन लोगों को स्पेशल रेट से जो है ऑफर कर दिया जाता है। वहीं अगर आपका मान लीजिए यहाँ से कोई भी अकाउंट वगैरह नहीं है तो आपको थोड़े से ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट पर ऑफर किया जाएगा, नाइन पॉइंट फोर जीरो से स्टार्टिंग होती है उसकी। तो ये देखिए दोनों ही बैंकों के रेट ऑफ इंटरेस्ट कंपैरिजन है, जिसमें हमने बात करें एसबीआई बैंक में जो है एचडीएफसी से कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन ऑफर करा जा रहा है। लेकिन अगर आपका मान लीजिए किसी भी बैंक में अकाउंट है, या तो या तो आपका एसबीआई में है या एचडीएफसी में है, तो जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है उसी बैंक से आपको Home Loan के लिए अप्लाई करना है। आपका एसबीआई में मान लीजिए सैलरी अकाउंट है तो आपको एसबीआई से ही Home Loan लेना है, और एचडीएफसी में सैलरी अकाउंट है तो एचडीएफसी से लेना है, और या तो सेविंग अकाउंट भी है अगर आपका एसबीआई या एचडीएफसी, या करंट अकाउंट भी है एसबीआई एचडीएफसी, तो जिसमें भी आपका कोई सा भी अकाउंट हो उसी बैंक से आपको Home Loan के लिए ट्राई करना है। अब इसके अलावा किसी अदर बैंक में भी अगर आपका Home Loan है तो आप उससे भी ले सकते हो। जरूरी नहीं होता है कि आप एसबीआई से लो या एचडीएफसी से लो, और भी काफ़ी बैंक के, बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, बैंक ऑफ इंडिया हो गया, ये सब आपको कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर Home Loan प्रोवाइड कर देती हैं। बस आपका अगर यहाँ पे अकाउंट होता है तो उन लोगों को जो है मेजरली कम पर जो है लोन प्रोवाइड किया जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे कंपेरिजन की, तो देखिए पांच लाख रुपए से दस करोड़ तक का लोन मिलता है यहाँ पे एसबीआई बैंक में, और HDFC bank में भी सेम जो है Loan Amount आपको मिलता है। इसके अलावा यहाँ पे कोई भी सैलरीड, कोई भी सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल बिजनेसमैन जिसको अगर आपको कोई न्यू प्रॉपर्टी परचेज करनी है, कोई अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी है उसमें जो है आपको कोई फ्लैट वगैरह परचेज करना है, या आपको कंस्ट्रक्शन कराना है, रिपेयर रिनोवेशन का काम कराना है, अगर आप एग्रीकल्चर से जुड़े हो तो जो है एसबीआई बैंक और HDFC bank दोनों ही जगह पे आपको जो है लोन मिल जाता है। रेट ऑफ इंटरेस्ट जैसे आप देख चुके हैं एसबीआई में साढ़े आठ से स्टार्टिंग होती है और एचडीएफसी में एट पॉइंट सेवन फाइव से।
मैक्सिमम तीस सालों के लिए आप home loan ले सकते हो, दोनों ही बैंक के तीस सालों के लिए मैक्सिमम लोन प्रोवाइड करती है। एलिजिबिलिटी की बात करें तो मिनिमम एज अप्लाई करने की अठारह साल यहाँ पे रहती है, सेवेंटी ईयर के एज तक जो आप अपने लोन को चुका सकते हो एसबीआई बैंक में, और एचडीएफसी में अठारह साल मिनिमम है, मैक्सिमम सिक्सटी फाइव ईयर। बात करें प्री पेमेंट चार्जेस की तो एसबीआई में प्री पेमेंट के कोई भी चार्जेस आपसे नहीं लिए जाते। वहीं एचडीएफसी बैंक में अगर आप फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट पर home loan लेते हो तो आपसे कोई भी प्रीपेमेंट चार्जेस नहीं लगेंगे, लेकिन अगर आप फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट पर home loan लेते हो तो आपको दो percent of pre payment charges यहाँ पे देने पड़ते हैं। Processing Fees की बात करें, एसबीआई बैंक में जो Processing Fees लगती है वो पॉइंट थ्री फाइव परसेंट लगती है आपके Loan Amount का। वहीं जो एचडीएफसी में लगती है वो एचडीएफसी में थोड़ी सी ज्यादा लगती है, पॉइंट फाइव जीरो से स्टार्टिंग यहाँ पे होती है। अगर हम बात करें यहाँ पे कुछ फीचर्स बेनिफिट की तो देखिए मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर एसबीआई बैंक में home loan मिलता है, प्रीपेमेंट चार्जेस नहीं लगते हैं, लॉन्गेस्ट रीपेमेंट टेन्योर मिलता है, और वुमेन एप्लीकेंट के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट में स्पेशल कंसेशन यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है, और home loan ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी भी यहाँ पे मिलती है। वहीं एचडीएफसी बैंक में भी लो इंटरेस्ट रेट है। इसके अलावा वुमेन बोरोवर के लिए यहाँ पे भी जो है स्पेशल ऑफर वगैरह चलते हैं, लॉन्ग रीपेमेंट टेन्योर मिल जाता है। अब मान लीजिए आपको कोई प्रॉपर्टी खरीदनी है लेकिन आप आपने सेलेक्ट नहीं किया आपको कौन सी प्रॉपर्टी खरीदनी है, तो उसके पहले भी जो है एचडीएफसी आपको लोन अप्रूव कर देता है। इसके बाद अपनी जो है प्रॉपर्टी आप चुन सकते हो कि कौन सी आपको लेनी है। तो ये यहाँ पे एक मेन फीचर्स वगैरह मिलता है एचडीएफसी बैंक में, कोई भी हिडन चार्जेस नहीं इन्वॉल्व रहते हैं। डॉक्यूमेंटेशन की बात करें तो डॉक्यूमेंटेशन दोनों ही बैंकों में सेम लगेंगे आपके, जैसे कि एक आईडी प्रूफ, एक address proof, property related document हो गया। अगर आपको कंस्ट्रक्शन कराना है तो कंस्ट्रक्शन परमिशन चाहिए होती है, कोई न्यू प्रॉपर्टी खरीदनी टाइटल डीड वगैरह हो गया, अलॉटमेंट लेटर हो गया, ये आपको दिखाना पड़ता है। Bank account statement last six month का देना पड़ेगा, जितने भी आपके बैंक अकाउंट हैं, चाहे वो सैलरी हो चाहे वो सेविंग हो। इसके अलावा इनकम प्रूफ के तौर पर salary slip, IT return, copy of form sixteen देना पड़ता है, और प्रॉपर्टी रिलेटेड डॉक्यूमेंट में जैसे बताया अलॉटमेंट लेटर वगैरह आपको देना पड़ता है। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट लगते हैं। अब बात करें एसबीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक में कौन कौन सी home loan की स्कीमें चलती हैं, तो बात करें एसबीआई में देखिए रेगुलर home loan चलती है, बैलेंस ट्रांसफर है, फ्लेक्सी पे home loan है, privilege home loan, Shaurya home loan. ये दोनों ही ऐसी स्कीम है जिससे कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो है उसको मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर यहाँ पे home loan ऑफर करा जाता है। बैंक में जो साढ़े आठ परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन ऑफर करा जाता है वो इन्हीं दोनों स्कीमों में करा जाता है। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय या defence personnel है उनको मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर जो है यहाँ से home loan ऑफर कर दिया जाता है। इसके अलावा प्री अप्रूव्ड home loan भी चलता है, ब्रिज home loan है, होम टॉपअप लोन है, स्मार्ट होम टॉपअप लोन है, YONO insta home top up loan है, कॉर्पोरेट लोन है, home loan to non salaried है, ट्राइबल प्लस है और एनआरआई home loan है। इसके अलावा बात करें एचडीएफसी में तो एचडीएफसी में home loan चलती है, होम इंप्रूवमेंट लोन है, होम एक्सटेंशन लोन है, एचडीएफसी एडवांटेज लोन है, special home loan for agriculturist, जो एग्रीकल्चरिस्ट है, जो फार्मर वगैरह है उनको अलग स्कीम जो है चलाई जाती है उनके लिए। इसके अलावा रूरल हाउसिंग लोन है, प्लॉट लोन है, रीच लोन है, HDFC home loan to NRI और पीआईओज है। इसके अलावा एसबीआई बैंक में एक और स्कीम चलती है एसबीआई की रियलिटी लोन, जिसको प्लॉट लोन भी बोला जाता है, उसकी भी एक स्कीम चलती है जिसके बारे में हमने एक डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है। इसको अगर आपको चेकआउट करना है एसबीआई बैंक से आप प्लॉट loan kaise le सकते हो, क्या फीचर्स बेनिफिट मिलेंगे, तो उसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो ये देखिए हमारी इन्फॉर्मेशन ही। अगर हम बात करें किस बैंक से हमको देखिए लेना चाहिए, तो देखिए अगर Processing Fees देख रहे हो आप, Processing Fees जो है एसबीआई में आपकी कम लगती है। इसके अलावा कोई वुमेन बोरोवर अगर आप लोन लेता है तो वो उनको दोनों ही बैंकों में जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट में कंसेशन वगैरह प्रोवाइड किया जाता है। इसके अलावा रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है मिनिमम पर ऑफर कर रही है एसबीआई बैंक और मैक्सिमम जो है Loan Amount मिल जाता है 10 करोड़ तक का। तो एसबीआई बैंक काफी अच्छी बैंक है, HDFC bank भी काफी अच्छी बैंक है। दोनों ही बैंक के अगर आप कंपेयर करो तो दोनों ही बैंक के home loan लेने के लिए एक परफेक्ट चॉइस रहती है। लेकिन वहीं एसबीआई बैंक में आपको थोड़ा सा जो है Processing Fees और रेट ऑफ इंटरेस्ट में कंसेशन वगैरह मिल रहा है, तो आप एसबीआई बैंक को जो है प्रेफर कर सकते हो home loan लेने के लिए। अगर हम बात करें home loan का ईएमआई कैलकुलेशन की, अगर हमको मान लीजिए एसबीआई बैंक और HDFC bank से मान लीजिए 20 लाख रुपए का home loan लेना है, एसबीआई बैंक 8.5% के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर हमको लोन ऑफर कर रहा है और 20 सालों के लिए अगर हम लोन लेते हैं 17,356 की ईएमआई बनेगी। टोटल इंटरेस्ट हमको 21,65,000 रुपए का पे करना पड़ेगा। और यही 20 लाख के लोन को अगर हम HDFC से लेते हैं, जो हमको 8.75 से स्टार्टिंग हो रही है यहाँ पे, और इसको लेते हैं तो 17,674 की ईएमआई बनेगी। टोटल इंटरेस्ट आपको 22,41,000 रुपए का पे करना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पे अपना मंथली ईएमआई भी कैलकुलेट कर सकते हो। किसी भी home loan, पर्सनल लोन और कार लोन का डिटेल में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी इस ईएमआई कैलकुलेटर पर। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आपको किसी भी बैंक के लोन्स के ऑफर जाने हो, चाहे वो home loan हो, personal loan, car loan, two wheeler loan, education loan, saving account, credit card, तो ऑफर वगैरह यहाँ से देख सकते हो। जैसे अभी हम बात करें SBI bank home loan और HDFC bank, देखिए SBI bank home loan का लिंक मिल जाएगा, HDFC bank का। तो एसबीआई बैंक के home loan पे जैसे हमको इसके रेट ऑफ इंटरेस्ट चेकआउट करने, रेट ऑफ इंटरेस्ट देख सकते हो, फीचर्स बेनिफिट देख सकते हो, कौन कौन सी स्कीमें चल रही है जिसके बारे में अभी हमने आपको दिखाया, तो वो इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हो। और कोई ऑफर लॉन्च करती है वो भी आप देख सकते हो। वहीं HDFC bank के अगर आपको rate of interest direct apply करने का लिंक चाहिए तो यहाँ पे देखिए मिल जाएगा। लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी का देखिए आपको लिंक मिल जाएगा और यहाँ पे काफी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है आपको। तो इस वेबसाइट का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो I hope video हमारा आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मैं आप कमेंट करके बता सकता हूँ कि आगे आप किन दो बैंकों के home loan के कंपैरिजन वीडियो हमसे चाहते हो। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।